Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए हिंदी का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की PDF Description में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, आचार का विलोम शब्द क्या है, जल्दी बताइए। तो दोस्तों अगर हम बात करें आचार के विलोम शब्द की, तो आचार का विलोम शब्द हो जाएगा अनाचार, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप घर बैठे यूपी जेल वार्डर की तैयारी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए रिवीजन बैच लेकर के आया है यूपी जेल वार्डर का, जिसमें हिंदी, मैथ, रीजनिंग और जीके सभी आपको पढ़ाया जा रहा है। इस कोर्स को परचेस करने के लिए लिंक Description में दिया हुआ है, तो इस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। लेकिन परचेस करने से पहले Description में ही रेफरल कोड लिखा हुआ है, तो उस रेफरल कोड को अप्लाई कर दीजिएगा, तो वहां से आपको इंस्टेंट दस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जिसकी आशा ना की गई हो वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? तो जिसकी आशा ना की गई हो उसको हम बोलेंगे अप्रत्याशित, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। सैयद इब्राहिम का कवि नाम क्या है? सैयद इब्राहिम इनका रियल नेम है और इनका कवि नाम क्या है, यानी कि किस नाम से जानते हैं? तो देखो रसखान का जो पूरा नाम है वो है आपका सैयद इब्राहिम, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट कवि हैं, प्रेम वाटिका, सुशांत रसखान, ये इनकी विशेष कृतियां हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा पताका का पर्यायवाची शब्द है? पताका का पर्यायवाची शब्द, देखो निशान, ध्वज और झंडा, ये सभी पताका के पर्यायवाची शब्द होते हैं, जबकि प्रस्तर ये पत्थर का पर्यायवाची है, ना कि पताका का। कामायनी को छायावाद का उपनिषद किसने कहा? आप सभी लोग जानते हैं कामायनी जो है ये जयशंकर प्रसाद की प्रमुख कृति है और इस कृति को छायावाद का उपनिषद किसने कहा? शांति प्रिय द्विवेदी जी ने, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन करेक्ट। गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस संवत किस संवत में की थी? अब अगर क्वेश्चंस कठिन तरीके से पूछे गए तो ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपने तुलसीदास के बारे में भी पढ़ा, रामचरितमानस के बारे में भी पढ़ा। अब ये आपने नहीं पढ़ा होगा कि कौन सी संबंध में ये जो है रचना किस संबंध में की गई थी? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सोलह सौ इकतीस। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। सु प्लस आगतम में कौन सी संधि है? जल्दी बताओ, सु प्लस आगतम में कौन सी संधि है? तो यहाँ पर आपकी जो संधि हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी यण संधि। चौथा ऑप्शन करेक्ट, क्योंकि छोटी ई बड़ी ई छोटा ऊ बड़ा ऊ, रे से ऋषि के बाद कोई भी स्वर आए तो उसका परिवर्तन या वा रा लावा में हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर स्वर संधि होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिवेणी में किन तीन महान कवियों की समीक्षा प्रस्तुत की गई है? जल्दी बताओ। त्रिवेणी में तो किन तीन महान कवियों की समीक्षा प्रस्तुत की गई है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा जायसी, सूरदास और तुलसीदास। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निर्वेद किस रस का स्थायी भाव है? जल्दी बताओ, निर्वेद किस रस का स्थायी भाव है? तो आप सभी लोग जानते हैं शांत रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 130 वाला है कि श्री हर्ष द्वारा रचित नैषधीय रचित में किस रीति की प्रधानता है? तो किस रीति की प्रधानता है? तो सही आंसर हो जाएगा वैदर्भी रीति। दूसरा ऑप्शंस बिल्कुल करेक्ट। ऐसे कठिन क्वेश्चंस मोस्टली आपसे पूछे नहीं जाएंगे, लेकिन अगर आ रहे हैं तो केवल और केवल देख करके आगे बढ़ो बस। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका सूची एक को सूची दो से मिलाना है। क्या भूलूं क्या याद करूं, ये हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। तो यानी कि पहला जो है वो तीसरे से मिलेगा। अब देखो पहला तीसरे से कौन से ऑप्शंस में मिल रहा? सर एक ही ऑप्शंस में मिल रहा, दूसरे ऑप्शंस में। तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि तीन चार दो एक। क्या भूलूं क्या याद करूं, ये क्या है? आत्मकथा। आवारा मसीहा क्या है? ये है एक जीवनी। तंत्रालोक से यंत्रालोक तक, ये क्या है? ये एक यात्रा साहित्य है। और मेरा परिवार ये एक रेखा चित्र है। समझ गए ना? तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गीतिक के रचनाकार कौन है? जल्दी बताओ। गीतिक, गीतिक नहीं होगा, ये गीतिका होगी। क्या होगा? गीतिका के रचनाकार कौन है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। अनामिका भी इन्हीं की है, तुलसीदास एक रचना है वो इन्हीं की है, ठीक है ना। राम की शक्ति पूजा ये भी इन्हीं की है। तो ये कुछ सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की प्रमुख कृतियां हैं जो कि मैंने आपको बता दी, ठीक है। अवधि किस उपभाषा की बोली है? जल्दी बताओ, अवधि किस उपभाषा की बोली है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा पूर्वी हिंदी। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। महाकवि कालिदास किस अलंकार के लिए प्रसिद्ध हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। महाकवि कालिदास किस अलंकार के लिए प्रसिद्ध हैं? तो आपका सही आंसर हो जाएगा उपमा अलंकार। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। नाट्य शास्त्र के प्रेरणा या रचयिता कौन है? जल्दी बताओ, नाट्य नाट्य शास्त्र के रचयिता कौन है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका भरत मुनि। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन है? भरत मुनि। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित नहीं है? क्योंकि थोड़ा इस बात पे ध्यान दीजिएगा, नहीं यहाँ पर लिखा है। स्कंदगुप्त ये तो है, चंद्रगुप्त ये भी है, ध्रुव स्वामिनी ये तो यूपी पुलिस कांस्टेबल में पूछा भी जा चुका है। करबला आप सभी लोग जानते हैं, करबला नाटक जो है ये प्रेमचंद्र का है, मुंशी प्रेमचंद्र का, ना कि जयशंकर प्रसाद का। अज्ञेय की रचना कौन सी है? इसमें से आपको बताना है 138। अज्ञेय की रचना कौन सी है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र जो है ये आ, हरी घास पर क्षण नहीं भैया, कुरुक्षेत्र तो ये रामधारी सिंह दिनकर की है और हुंकार भी नाम सारी रामधारी सिंह दिनकर की है, ठीक है। हरी घास पर क्षण भर ये है आगे की रचना, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, इस बात को ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य जो है वो क्या है, सही है, जल्दी बताओ कौन सा वाक्य जो है वो सही है। क्वेश्चन नंबर 139 आपका सही आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं, ये वाक्य जो है वो क्या है, सही है। अनेकों होगा नहीं क्योंकि अनेक अपने आप में ही एक बहुवचन है, ठीक है, इसलिए। इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा? इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद यहाँ पर यण संधि होगी, ठीक है ना, तो इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद होगा इति प्लस आदि, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। संतान को कहा सीकरी सो काम, यह जो कथन है ये किसका है, जल्दी बताइए। संतन लिखा ना कि संतान। संतन को कहा सीकरी सो काम, ये ये कथन जो है किसका है? ये कुंभन दास का है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। केवल याद कर लो याददाश्त में बैठाने के लिए, बाकी ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। नई कहानी पत्रिका के संपादक कौन है? नई कहानी एक पत्रिका है, इसके संपादक कौन है? तो इसके संपादक हैं भैरव प्रसाद गुप्त। दूसरा ऑप्शन करेक्ट, दूसरा नहीं चौथा। रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? तो रामचरितमानस में कुल सात कांड हैं, बताया था कौन कौन से, तो बता देना अगर याद हो तो। उज्जवल शब्द का सही संधि विच्छेद कीजिए, जल्दी बताओ। उज्जवल शब्द का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका उत्त प्लस जोवल, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर आपकी कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि। आचार्य आचार्य भिखारी दास कृत प्रमुख काव्य शास्त्री ग्रंथ कौन सा है?
तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा काव्य निर्णय। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निठल्ले की डायरी नामक हास्य व्यंग निबंध संग्रह के लेखक कौन है? ये एक निबंध संग्रह है, वो भी हास्य यानी कि कॉमेडी वाला, तो इसके लेखक कौन है? निठल्ले की डायरी, इसके लेखक हैं हरिवंश सॉरी हरिशंकर परसाई। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक कौन है? आपको लग रहा होगा कि सर आज ये कैसे, ऐसा होता है दोस्तों कि जब अलग-अलग क्वेश्चंस में लेकर के आ रहा हूँ तो आपके पसीने छूट रहे होंगे, तो बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना, कभी-कभी प्रैक्टिस सेट ऐसे मिल जाते हैं, ठीक है। हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है वो सही नहीं है? भट्टलोट ये उत्पत्तिवाद, शकुंक यानी कि अनुमितिवाद, आचार्य मम्मट भुक्तिवाद और अभिनव गुप्ता अभिव्यक्तिवाद। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आचार्य मम्मट। आचार्य मम्मट जो है ये भट्ट नायक हैं, ठीक है, यानी कि भरत मुनि के नाट्य सूत्र की व्याख्या भट्ट लोटक, ठीक है। और ये सारी मैं आपको बता दूं, अगर इसका पूरा एक्सप्लेनेशन आपको बताऊं, देखो भुक्तिवाद के प्रेरणा आचार्य मम्मट नहीं है बल्कि भट्ट नायक हैं, ठीक है। भुक्तिवाद के कौन है? भट्ट नायक। भरत मुनि के नाट्य सूत्र की व्याख्या भट्ट लोटक नौवीं सदी, शकुंक, भट्टनायक और अभिनव गुप्त के द्वारा क्रमशः मीमांसा, न्याय, सांख्य और शैव दर्शन के आलोक में की गई, जो उत्पत्तिवाद, अनुमितिवाद और मुक्तिवाद और अभिव्यक्ति के बाद से नाम से क्या है, प्रसिद्ध है। भारवी द्वारा रचित किरातार्जुनीयम का प्रधान रस क्या है? तो इसका प्रधान रस है वीर रस। पहला ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, रीति काल की विशेषताओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता जो है वो गलत है, ये हमको बताना है। रीति काल में अलंकरण की प्रधानता है, ये बिल्कुल ठीक है। रीति काल की प्रमुख भाषा ब्रज भाषा है, बिल्कुल ठीक है। रीति काल में प्रकृति का आलंबन रूप में वर्णन किया गया है, बस यही गलत है। तो यहाँ पर तीसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौथा सप्तक में संकलित कवित्री हैं, जल्दी बताओ। चौथा सप्तक में संकलित कवित्री का नाम क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा सुमन राजे। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। अष्टछाप के प्रमुख कवि नंददास किसके शिष्य थे? जल्दी बताओ। अष्टछाप के प्रमुख कवि नंददास किसके शिष्य थे? तो आपका सही आंसर हो जाएगा विट्ठलनाथ के। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। फूल नहीं रंग बोलते हैं के रचनाकार कौन है? कल ही मैंने आपको बताया था, फूल नहीं रंग बोलते हैं इसके रचनाकार कौन है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा केदारनाथ अग्रवाल। पहला ऑप्शन करेक्ट। मति शब्द के षष्ठी एक वचन का रूप बताइए। षष्ठी एक वचन बताना है आपको मति का।
तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा मतया, यानी कि इस क्वेश्चंस का तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, तुच्छ मनुष्य की मित्रता शत्रुता शीघ्र ही समाप्त हो हो सकती है, भाव को व्यक्त करने वाली लोकोक्ति, इसका अर्थ दिया है, लोकोक्ति आपको बताना है। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ओछे की प्रीत बालू की भीत, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा रेखा चित्र महादेवी वर्मा का नहीं है? अतीत के चलचित्र ये तो है, स्मृति की रेखाएं ये भी है, पथ का साथी ये भी आ, है, तो मन आ, मंटो मेरा दुश्मन बस यही नहीं है। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ये उपेंद्र नाथ अश्क का है, ना कि महादेवी वर्मा का। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन करेक्ट। तो दोस्तों ये थे आपके पूरे थर्टी सेवन क्वेश्चंस जो कि मैंने आज आपको पूरे करवा दिए, लेकिन आज मैं आपसे क्वेश्चंस पूछ नहीं पाया, कोई बात नहीं, मैं आप लोगों से ऐसा ही पूछ ले रहा हूँ, आपको उस क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना होगा, ठीक है ना। तो आज का जो क्वेश्चन है वो है आपका धनुष बाण में किस तरह का समास है, यानी कि धनुष बाण में कौन सा समास है। तो आप इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि धनुष बाण में कैसा समास है। बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास या कर्मधारय समास। चार ऑप्शंस भी मैंने आपको दे दिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को 500 लाइक तक जरूर पहुंचाइएगा, क्योंकि आप लाइक करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, तो 500 लाइक तक जरूर पहुंचाइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।